इंटरेस्टिंग चीज ये कि उस बुक में वॉल्यूम 5 में जहाँ पर उनका दोनों हाथ पहुँचता है जिस पन्ने में, उसके आगे पीछे भी जब वो थोड़ा पढ़ते हैं तो जैसा मैंने बताया ब्लो बाय ब्लो अकाउंट तो लड़ाई का नहीं था, लेकिन एलेबोरेट अकाउंट परिणामों का था, युद्ध के परिणामों का था, भारत की राजनीति पे होने वाले असर पर विस्तार से विवरण था। युद्ध के बाद जो रिजल्ट आया जिसमें अफगान जीते, उससे भारत में क्या होगा इस पर उसमें काफ़ी कुछ एलेबोरेट, विस्तृत रूप से, तो एलेबोरेट मतलब विस्तार करना। Kindly elaborate what you wanted to say, तुम जो कहना चाह रहे थे उसको थोड़ा उस पर विस्तार से बताओ, तो एलेबोरेट। तो एलेबोरेशन किसका था? परिणामों का। ब्लो बाय ब्लो अकाउंट किसका नहीं था? युद्ध का। ब्लो बाय ब्लो अकाउंट मतलब एक एक करके घटनाक्रम। Their victory in the battle was not only a great morale booster to the Marathas. अब यहाँ पर गायतोंडे जी तो किसी और दुनिया में हैं, वो वॉल्यूम 5 में पढ़ रहे हैं तो उनको लग रहा है, और ये सब सपने में हो रहा है, सपने में उनको लग रहा है। सपना मतलब जब कोमा में थे, शारीरिक रूप से निष्क्रिय पर मानसिक रूप से सक्रिय, तो उस समय उनको लग रहा है मराठा तो जीते, और फिर उनको लगा, उन्होंने देखा, सोचा कि the victory in the battle was not only a morale booster to the Marathas but it also established their supremacy in northern India. Morale booster, morale मतलब मैंने बताया, आ, उनका उत्साह। आ, मेरा टेंथ का परिणाम रिजल्ट 90% आया रिजल्ट, तो उससे मेरा मोरल बढ़ा। देखिए मॉरल और मोरल में अंतर, मॉरल और मोरल, मॉरल मतलब नैतिक और मोरल मतलब उत्साह, और उच्चारण भी देखिए। और बूस्टर आप सब जानते हैं, बूस्टर नेट में बूस्टर लगाते हैं तो इसकी स्पीड बढ़ जाती है। तो स्पीड बढ़ाने के लिए, किसी चीज़ के वार्धक्य के लिए बूस्टर, किसी भी चीज़ के लिए बूस्टर, हाँ, पेड़ पौधों की स्पी-, अ, के वृद्धि की स्पीड को बढ़ाने के लिए भी कई दवाइयाँ आती हैं जो बूस्टर का काम करती हैं, तेज़ी से घास को जो बढ़ाती हैं। तो यहाँ मोरल बूस्टर था। गायतोंडे जी सोच रहे हैं कि वहाँ मराठा जीते तो ये जो लड़ाई थी वो मराठाओं के लिए ही केवल उत्साहवर्धक नहीं थी, लेकिन उस, उसने पूरे भारत में मराठाओं की सुप्रीमेसी को एस्टैब्लिश कर दिया, सुप्रीमेसी सुनिश्चित कर दी। सुप्रीमेसी मतलब वर्चस्व, उनकी वर्चस्वता को सुनिश्चित कर दिया। किनकी? मराठाओं की। क्यों? क्योंकि मराठा इस युद्ध में जीत गए थे। रियल वर्ल्ड में कुछ और हुआ था, पर ये जो काल्पनिक वर्ल्ड में जिसमें दौड़ रहे हैं गायतोंडे जी कोमा के दौरान, उसमें कुछ और घटित हो रहा है। दोनों वर्ल्ड अलग हैं। यहाँ एक शब्द है बैटल। आप देखिए बैटल और वॉर में क्या अंतर है। बैटल ऐसी लड़ाई जो छोटे स्तर पे होती, ज़्यादा उसमें हताहत नहीं होते, ज़्यादा उसमें हिंसा नहीं होती, ज़्यादा मारकाट नहीं होती, वो बैटल कहलाता और ज़्यादा समय नहीं चलता बैटल। लेकिन वॉर बड़े स्केल पर युद्ध, बैटल भी युद्ध है पर एक छोटा युद्ध, उसे बैटल कहते हैं। अब देखिए ये बैटल ऑफ पानीपत, तीनों लड़ाइयाँ बैटल कहलाती हैं। Battle of Panipat, battle of Panipat और बैटल ऑफ पानीपत, तीन लड़ाइयाँ, तीनों बैटल हैं। अर्थात छोटे युद्ध थे पर परिणाम की दृष्टि से बड़े दूरगामी। मैंने आपको पहले ही बताया कितने बड़े बड़े परिणाम पड़े इनके। क्या इसका भारत के इतिहास पर असर पड़ा, ये आपको मैंने पहले बता दिया। तो कहने को ये बैटल थे पर परिणाम की दृष्टि से they were much more important. तो यहाँ पर गायतोंडे जी सोचते हैं मराठा जीते और इस जीत से न केवल उनका उत्साह वर्धन हुआ बल्कि भारत में उनकी वर्चस्वता स्थापित हो गई। सुप्रीमेसी मतलब वर्चस्वता। The East India Company, which had been watching these developments from sidelines, got the message and temporarily shelved its expansionist program. Shelve करना मतलब स्थगित करना। Let us shelve the idea of going for a picnic because of heavy rains. Let us shelve the idea of picnic जाने का विचार कुछ दिन स्थगित कर दें, दरकिनार कर दें, दरकिनार कर देना, हटा देना। So they shelved the expansionist program. Expansion मतलब विस्तार। ईस्ट इंडिया कंपनी को इस लड़ाई से एक, आ, एक आ, सबक मिल गया। इस लड़ाई के दौरान वो साइड लाइन से घटनाक्रम को देख रहे थे। साइड लाइन से मतलब मुख्य रूप से उसमें भाग नहीं ले रहे थे, लड़ाई में उन्होंने भाग नहीं लिया पर दूर से देख रहे थे।
I am not in the main team. Football team में 11 मुख्य खिलाड़ी होते हैं और बाकी लोग साइड लाइन में रहते हैं। वैसे एक फुटबॉल टीम 16 खिलाड़ियों की होती है, 5 खिलाड़ी एक्स्ट्रा होते हैं। जो एक्स्ट्रा खिलाड़ी होते हैं वो कहते हैं they were in the side line. तो साइड लाइन मतलब अलग से रखना, दूर रखना। I have been sidelined, मुझे वहाँ से दूर कर दिया गया है। दूर मतलब शारीरिक रूप से दूर नहीं, मुख्य धारा से अलग कर दिया गया, किसी चीज़ के मुख्य घटना से अलग कर दिया गया, उसे साइड लाइन कहते हैं। सो साइड लाइन से वो लोग ये सब गतिविधियों को देख रहे थे। मराठा और अ, अफगानों के बीच में जो घटनाक्रम चल रहा था। And message, they got a message, और उनको एक मैसेज मिल गया। और वो मैसेज क्या था कि भाई हमारा जो विस्तार करने की जो योजना है उसे अब कुछ दिन तक दूर कर दिया जाए, दूर रखा जाए, स्थगित कर दिया जाए, क्योंकि मराठा जीत गए हैं, बहुत बड़ी बात हो गई, मराठा बड़े ताकतवर हैं, दिल्ली पे उन्होंने विजय पा ली है। तो अब अंग्रेज लोग, अंग्रेजों की ईस्ट इंडिया कंपनी अपने को थोड़ा सा सिकोड़ लेती है, अपने दायरे को थोड़ा सा कम कर देती है। For the Peshwas the immediate result was an increase in the influence of Bhau Saheb and Vishwas Rao. Peshwa लोगों के लिए खास बात यह थी, पेशवा कौन थे? मराठाओं के मुखिया को पेशवा कहते थे। राजा होता था और पेशवा होते थे। शिवाजी के बाद, मराठा राजाओं की मृत्यु के बाद मराठा जो एम्पायर है वो चार पांच भागों में बट गया, जिसमें एक सिंधिया थे, एक गायकवाड़ थे, एक होलकर थे, भोंसले थे। ये हर जगह एक एक मुखिया बने और वो पेशवा कहलाए। तो पेशवा खासकर पूना के होते थे, बाकी जगह तो राजा हुए, पर पेशवा जो थे वो पूना के थे। तो पेशवा के लिए इस लड़ाई की क्या अहमियत थी कि भाऊ साहेब और विश्वास राव का जो रुतबा था, प्रभाव था, वो बढ़ गया, बहुत बढ़ा। बाद में Vishwas Rao eventually succeeded his father in 1780. Eventually मतलब अंततः। मैं साल भर प्रयास करते रहा, then eventually I scored 90%. अंततः मैं फिर 90% पाया। साल भर बड़ी कठिन मेहनत करनी पड़ी। इवेंचुअली आई गॉट सक्सेस। लगातार मेहनत किया, अंततः मुझे सफलता मिली। So eventually, so eventually he came to the throne in 1780 after the death of his father. ये एक और इसका परिणाम था, क्योंकि इनका प्रभाव बहुत बढ़ गया था।
The year is 1780, note it. The troublemaker Dada Saheb was relegated to the background. Trouble maker मतलब परेशान करने वाला। दादा साहेब जो थे, जो परेशान कर रहे थे मराठाओं को, उनको पीछे कर दिया गया, to relegate to the background. Relegate के साथ सामान्यतया बैकग्राउंड ही आता है शब्द, और रेलीगेट कर देना मतलब पीछे कर देना, साइड लाइन कर देना मतलब दरकिनार कर देना, रेलीगेट कर देना यानी पीछे कर देना। You have been relegated to the team B. तुम टीम ए में खेल रहे थे अपने स्कूल की, फिर तुम्हारा परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा, लेकिन हाँ दूसरी टीम के लायक, सेकंड स्टैंडर्ड की टीम के लायक तुम्हारा परफॉर्मेंस अच्छा था। So you have been relegated from team A to team B in football team of your school. You have been relegated to a lower standard team, तो पीछे कर देना, और साइड लाइन करना मतलब किनारे कर देना, दरकिनार कर देना। तो यहाँ पर दादा साहेब जो परेशान कर रहे थे मराठाओं को, he was relegated to the background, उन्हें पीछे कर दिया गया, उन्हें पीछे हटा दिया गया। And he eventually retired from state politics, और फिर वो राज्य की राजनीति से रिटायर भी हो गए। फिर वर्ड इवेंचुअली आता है, इवेंचुअली मतलब मैंने आपको बताया अंततः। To its dismay, East India Company met its match in the new Maratha ruler. To its dismay, to its surprise, उसके आश्चर्य के लिए, डिसमे मतलब आश्चर्य, I was dismayed, मैं चौंक गया। To its dismay, East India Company met its match in the new Maratha ruler Vishwas Rao. Match मतलब टूर्नामेंट, मैच होना, दो टीमों के बीच मैच हो रहा, और मैच मतलब मिलान। That boy is a good match for this girl, they should marry. Match, that boy Ram is a good match for Sandhya, so Ram and Sandhya should marry. Match, और इसीलिए बोलते हैं he is a good match for her, the girl is a good match for boy. So match मतलब मिलान भी। यहाँ पर आश्चर्यजनक रूप से ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए विश्वास राव जो नया रूलर था वो उनके बराबर का स्तर का था, मिलान का था, मिल दोनों का स्तर मिल रहा था।
He and his brother Madhav Rao combined political acumen. Political acumen highlighted है, रेलीगेटेड हाईलाइटेड है, मोरल बूस्टर हाईलाइटेड है। हाईलाइटेड मतलब बड़े अक्षरों में बोल्ड में लिखा हुआ है। रेलीगेट होना मतलब पीछे कर देना किसी को। पॉलिटिकल एक्यूमेन, एक्यूमेन मतलब चतुराई, पॉलिटिकल मतलब राजनीतिक, राजनीतिक चतुराई में ये लोग माहिर थे। कौन? विश्वास राव और उसका भाई Madhav Rao. They combined political acumen with valor and systematically expanded their influence all over India. दोनों भाई मिलकर, विश्वास राव और माधव राव, इन्होंने अपनी राजनीतिक चतुर चातुर्य, राजनीतिक कौशल, राजनीतिक सोच, इसको वेलर मतलब बहादुरी, V A L O U R, valour माने बहादुरी, इसको बहादुरी और सिस्टमेटिकली एक्सपैंडेड और बड़े व्यवस्थित तरीके से उन्होंने अपना साम्राज्य बढ़ाया, अपना प्रभाव बढ़ाया व्यवस्थित तरीके से। अर्थात इनकी सफलता का कारण क्या है? उस पुस्तक के अनुसार सपने में पहला पॉलिटिकल एक्यूमेन, दूसरा दो भाइयों का मिलना, तीसरा सदाशिव दादा साहब को पीछे कर देना, हटा देना और उनका राजनीति से चले जाना क्योंकि वो परेशान कर रहे थे। चौथा वेलर, उनकी खुद की बहादुरी, खुद का जोश, खुद का उत्साह। और पांचवा सिस्टमैटिकली एक्सपैंडेड। वो लोग ऐसा नहीं कि कहीं भी लड़ाई लड़ रहे थे, जीत रहे थे, उसको कब्जा कर रहे थे, बड़े सिस्टमैटिकली व्यवस्थित रूप से वो युद्ध कर रहे थे और जहाँ पे जीतते थे उस, उसको उचित तरीके से अपने साम्राज्य में मिलाते जा रहे थे। तो एक सिस्टम काम कर रहा था। ये सब बातें मैं फिर कह दूं, गायतोंडे जी सोच रहे हैं जो दूसरी दुनिया में अभी जी रहे हैं कोमा के कारण। The company was reduced to pockets of influence near Bombay, Calcutta and Madras. Company was reduced to the pockets of influence. प्रभाव क्षेत्र, पॉकेट का मतलब क्षेत्र, पॉकेट का मतलब जेब की पॉकेट तो होता ही है, पॉकेट मतलब क्षेत्र होता है। मेरा प्रभाव उस गांव में नहीं है। दैट गांव does not come under pocket of my influence. That village does not come under pocket of my influence. मेरे प्रभाव क्षेत्र में वो नहीं आता।
तो यहाँ पर ये दोनों भाइयों की चतुराई के कारण, दोनों भाइयों की व्यवस्थित तरीके से युद्ध के कारण, दोनों भाइयों के उत्साह, जोश और बहादुरी के कारण जहाँ एक और इनका प्रभाव बढ़ रहा था, वहीं अंग्रेजों का प्रभाव, ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रभाव छोटा होते जा रहा था। कुछ पॉकेट में ही रह गया था, कुछ क्षेत्रों में ही रह गया था। और वे क्षेत्र कौन से थे? बम्बई, जो अब मुंबई कहलाता है, कलकत्ता, वहाँ स्टार लगा हुआ है क्योंकि अब वो कोलकाता कहलाता है। Madras, it has a star on its side, क्योंकि अब मद्रास क्या कहलाता है? चेन्नई कहलाता है। तो पुराने नाम को लेकर ऑथर लिखते हैं कि इनका, अंग्रेजों का प्रभाव अब केवल इन छोटे क्षेत्रों, इन क्षेत्रों के, इन शहरों के आसपास तक ही सीमित हो गया। Just like its European rivals. Rival मतलब विरोधी। I cannot rival you, मैं तुम्हें चैलेंज नहीं कर सकता, मैं तुम्हारा विरोध नहीं कर सकता। राइवलरी मतलब दुश्मनी, प्रतियोगिता, राइवलरी। तो उनका जो क्षेत्र था सीमित हो गया था इन तीन शहरों के आसपास ही। उसी तरह जैसे कि अंग्रेजों के जो दूसरे विरोधी थे वो कौन थे? पोर्चुगीज और फ्रेंच। वो भी भारत में थे, उनके भी कुछ क्षेत्र थे। पोर्चुगीज का क्षेत्र देखिए गोवा के आसपास, फ्रेंच का क्षेत्र देखिए दक्षिण में पौंडीचेरी के आसपास और चेन्नई के आसपास। अंग्रेजों का क्षेत्र देखिए कोलकाता, चेन्नई एंड मुंबई, बॉम्बे। तो इन लोगों के बीच में जो राइवलरी थी वो अलग चल रही थी, इन लोगों के बीच में जो झगड़ा चल रहा था वो अलग चल रहा था। अंग्रेज बहुत बढ़ रहे थे, लेकिन दो भाइयों के बहादुरी के कारण, दो भाइयों के बहुत अच्छे युद्ध कौशल और राजनीतिक चातुर्य के कारण अंग्रेज भी अब सिमटते चले गए, वैसे ही जैसे कि पोर्चुगीज जो पुर्तगाल से आए थे और फ्रेंच जो फ्रांस से आए थे। तो भारत में एक समय में तीन कंपनियां थीं, बल्कि डच भी थे जो हॉलैंड से आए थे, चौथी कंपनी भी थी। चार विदेशी यूरोप की कंपनियां अपने अपने किले भारत में स्थापित कर चुकी थीं, व्यापार शुरू कर दी थी। अब उसमें अंग्रेज बढ़ रहे थे, लेकिन वो भी मराठाओं के कारण अब सीमित हो रहे थे। ऐसा गायतोंडे जी सोच रहे हैं, क्योंकि उन्हें तो ऐसा लग रहा है कि मराठा जीते और वो पढ़ रहे हैं। For political reasons the Peshwas kept the puppet Mughal regime alive in Delhi. Regime मतलब शासन, रेजीम माने शासन।
अलाइव मतलब ज़िंदा। पेशवा लोगों ने राजनीतिक कारणों से, पेशवा लोग जो पूना से शासन कर रहे थे, यही सदाशिव राव, विश्वास राव और माधव राव, इन लोगों ने राजनीतिक कारणों से दिल्ली में जीतने के बाद भी, अहमद शाह अब्दाली को हराने के बाद भी दिल्ली में मुगल राजा को एक पपेट राजा के रूप में गद्दी में बैठाए रखा। पपेट मतलब क्या होता है? पपेट मतलब होता है जो इशारों पर काम करे। मोहरा, पपेट यानी मोहरा। एक मोहरे के रूप में मुगल राजा को वहाँ उन्होंने रख दिया। और पीछे कारण क्या था? राजनीतिक कारण थे, उसकी गहराइयों पे हम नहीं जाएँगे, आप इतिहास में उसको विस्तार से पढ़ सकते हैं। इन द नाइनटीन सेंचुरी, उन्नीसवीं शताब्दी में, these de facto rulers from Pune were astute. Astute मतलब चालाक, वही जैसे एक्यूमेन। एक्यूमेन का मतलब एक तरीके से ये भी होता है पॉलिटिकल एक्यूमेन, राजनीतिक समझ, चतुराई के अलावा समझ भी होता है, एक्यूमेन सोच। You should have the acumen to handle your classmates. तुम्हें वो सोच होनी चाहिए, समझ होनी चाहिए कि अपने मित्रों को, कक्षा के मित्रों को कैसे हैंडल करो। सोच, चतुराई, समझ। अब यहाँ एक और वर्ड है डी फैक्टो। राजनीतिक कारणों से इन दोनों भाइयों ने दिल्ली में मोहरे के रूप में मुगल राजा को गद्दी पे बनाए रखा। 19वीं शताब्दी में ये जो डी फैक्टो रूलर थे, अब डी फैक्टो का क्या अर्थ है? फैक्ट मतलब सच्चाई, वास्तव में, तो डी फैक्टो मतलब वास्तव में। वास्तव में जो शासक थे, कौन थे वास्तव में शासक? वास्तव में तो शासक ये दोनों भाई थे पूना से। These de facto rulers were astute enough, ये लोग बड़े चतुर चतुर थे, समझदार थे, चालाक थे। किस बात में? इस बात में चालाक और समझ समझदार थे कि रिकॉग्नाइज मतलब समझना, दे वेयर एस्ट्यूट इनफ, चालाक होना, समझदार होना। They were astute enough to recognize the importance of technological age dawning in Europe. Dawn मतलब क्या होता है? डॉन एंड डस्क, ये दो शब्द हैं, डॉन एंड डस्क।
डॉन मतलब सूर्योदय और डस्क मतलब सूर्यास्त। सूर्योदय और डॉनिंग इनफ, उनका सूर्योदय हो रहा था। किस चीज का सूर्योदय हो रहा था? टेक्नोलॉजिकल एज का, वैज्ञानिक काल का जो सूर्योदय हो रहा था, अर्थात यूरोप में वैज्ञानिक काल का जो अवतरण हो रहा था, धीरे-धीरे वैज्ञानिक प्रगति हो रही थी, विज्ञान का विकास हो रहा था, उसकी शुरुआत हो रही थी, सूर्योदय हो रहा था। उसको इन्होंने रिकॉग्नाइज किया, उसको उन्होंने पहचाना। They were astute enough to recognize the importance of technological age dawning in Europe. Europe में जो सूर्योदय हो रहा था वैज्ञानिक काल का, उसको समझने में ये लोग बड़े चतुर थे, उसकी महत्ता को समझने में बड़े चतुर थे। तो डॉन और डस्क, उसी प्रकार डी फैक्टो मतलब वास्तव में। वास्तव में कौन शासक थे? ये दोनों भाई। दिल्ली में भी उन्हीं का शासन था। जो मुगल राजा था वो तो केवल पपेट था, मोहरा था। तो जो मोहरा होता है उसको क्या बोलेंगे? डी ज्योर। कानून की दृष्टि में जो शासक था, कानूनन दिल्ली का शासक मुगल शासक था, लेकिन वास्तव में पेशवा लोग शासक थे। By law the Mughal Raja was the king of Delhi, ruler of Delhi. De jure ruler of Delhi was Mughal king, but de facto ruler of Delhi was these two brothers. So I hope you have understood the difference between de facto and de jure. यदि हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात करें आज, तो हमारे संविधान में जिस तरीके से प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के पावर्स बांटे गए हैं, तो उनकी जॉब प्रोफाइल को देखेंगे तो राष्ट्रपति is the de jure head of the country. कानून की दृष्टि में राष्ट्रपति देश के मुखिया हैं, but the de facto of the head of the country is the prime minister. Have you understood now? असली पावर जो होता है वो प्रधानमंत्री के हाथ में है, तो de facto. So coming further here now, इन लोगों ने, दोनों भाइयों ने मुगल दरबार में मुगल राजा को बैठाया, खुद शासक बने रहे असली। और ये लोग चालाक थे, इतनी समझ थी कि यूरोप में जो वैज्ञानिक काल आ रहा है उसकी महत्ता को समझने लगे थे, और इसलिए they set up their own centres of science and technology. To set up मतलब स्थापित करना, टू सेट अप मतलब स्थापित करना। I have set up a lab in my house, I have set up a factory.
तो सेटअप मतलब टू सेटअप मैंने स्थापित करना। तो इन्होंने साइंस की प्रगति के लिए उसकी समझ को, उसकी इंपॉर्टेंस को समझते हुए साइंस और टेक्नोलॉजी के कुछ सेंटर्स स्थापित किए। साइंस और टेक्नोलॉजी के विकास के लिए कुछ केंद्र बनाए। Here the East India Company saw another opportunity to extend its influence. Influence माने प्रभाव। यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक और मौका देखा अपना प्रभाव बढ़ाने का। पहला मौका क्या था? नए नए क्षेत्रों को जीतते जीतते हुए प्रभाव बढ़ाना। लेकिन वो मौका अब हाथ से जाता दिखा क्योंकि मराठा बहुत प्रभावशाली हो गए। और जब इन्होंने देखा कि मराठाओं की रुचि अब विज्ञान और साइंस में भी हो रही है, तो अंग्रेजों को एक और मौका मिला अपना प्रभाव बढ़ाने का। वो मौका तो खो दिए थे, अब इस मौके के इस रास्ते से वो लोग अपना प्रभाव बढ़ाना चाह रहे थे। They extended, they offered aid and expert. Aid माने सहायता, ए I D aid. आपने सुना होगा फर्स्ट एड। फर्स्ट एड मतलब क्या होता है, कहां यूज होता है ये शब्द? प्राथमिक उपचार। प्राथमिक उपचार मतलब पहली सहायता, जहां चोट लगने पर सबसे पहले जो काम होना चाहिए उसे हम कहते हैं प्राथमिक सहायता। किसी को चोट लगी, कोई घायल हुआ, कोई दुर्घटना हो गई, तो सबसे पहली जो मदद पहुंचाई जाती है, बैंडेज लगाना, खून को रोकना, उसको स्ट्रेचर में लिटाना, यदि फ्रैक्चर हो रहा है तो कहीं लकड़ी से या पट्टी से उसको सीधा करना, ये फर्स्ट एड है। तो फर्स्ट एड यानी प्राथमिक उपचार, और एड का अर्थ होता है मदद, सहायता। तो the British extended, they offered aid and also their their experts, विशेषज्ञों और सहायता का उन्होंने इन बंधुओं को ऑफर दिया। और इसके, इसके पीछे उद्देश्य क्या था? अपना प्रभाव बढ़ाना। लड़ाई में तो प्रभाव बढ़ा नहीं पा रहे थे, डर गए थे मराठाओं की ताकत को देखकर, जब उसने मराठाओं ने अहमद शाह अब्दाली को हराया और दिल्ली में कब्जा कर लिया। लेकिन ये एक मौका मिला था, तो उन्होंने they offered aid and expert. They were accepted only to make the local centre self sufficient. अब गायतोंडे पढ़ रहे हैं उस किताब के पन्नों को, और उसमें दूसरी दुनिया में है। और वो देखते हैं पढ़ते पढ़ते कि अंग्रेज़ों की सहायता की मदद को इन दोनों भाइयों ने स्वीकार कर लिया। किस क्षेत्र में सहायता? विज्ञान और टेक्नोलॉजी में। लेकिन कहा कि केवल जो सेंटर्स हैं, जो केंद्र हैं, केवल वहीं अपना एक्सपर्ट, वहीं अपनी सहायता दोगे, उसके आगे पीछे कुछ नहीं। ज़्यादा चतुराई मत करना अंग्रेज़ों, ऐसा इन लोगों का भाइयों का कहना था। सेल्फ सफिशिएंट मतलब स्वावलंबी। इन लोकल सेंटर को स्वावलंबी बनाने में जितनी ज़रूरत है, बस उतना ही मदद करना, बस उतने ही विशेषज्ञ भेजना, उससे ज़्यादा नहीं, तीन पाँच ना करें। ऐसा माधव राव और विश्वास राव ने अंग्रेज़ों को कहा। Twentieth century brought about further changes inspired by the West. Inspired by मतलब प्रेरित होकर, टू इंस्पायर यानी प्रेरित करना। My headmaster inspires me, मेरे हेडमास्टर मुझे प्रेरित करते हैं। The personality of Mahatma Gandhi inspired the whole world. Mahatma Gandhi के व्यक्तित्व ने पूरे दुनिया को प्रेरित किया। तो inspire. So inspired by twentieth century brought another further changes inspired by the West. पश्चिम के प्रभाव से, पश्चिम से प्रभावित होकर 20वीं शताब्दी में कुछ और बदलाव आए। ब्रॉट अबाउट बदलाव लाना, टू ब्रिंग माने लाना, ब्रॉट टू ब्रिंग अबाउट मतलब परिवर्तन लाना। To bring about. The arrival of this principal has brought about a big change in my school. इस प्रिंसिपल के मेरे स्कूल में आने से मेरे स्कूल में बहुत सारे बदलाव आए। तो टू ब्रिंग अबाउट मतलब परिवर्तन लाना, बहुत सारे परिवर्तन आए। और ब्रिंग मतलब लाना, पर ब्रिंग अबाउट हुआ तो परिवर्तन होना। Further changes brought about further changes inspired by the West, पश्चिम से प्रेरित होकर वहाँ जो बदलाव हो रहे थे पश्चिम यूरोप में, पश्चिमी जगत में, उसका असर भारत में भी पड़ रहा था। India moved towards a democracy. अब भारत उस प्रभाव के परिणाम स्वरूप भारत अब एक लोकतंत्र की ओर बढ़ा। अभी तक तो राजशाही थी, पूरे देश में बहुत सारे राजा थे, पेशवा लोग भी उसमें से एक राजा थे, अहमद शाह अब्दाली भी राजा के रूप में, लुटेरे राजा के रूप में आया था।
अब 20वीं शताब्दी की जो हवा थी, जिसमें लोकतंत्र की हवा पूरे विश्व में चल रही थी, उसका असर भी दिखा भारत में। I will, I must remind you that all this is being read by Mr. Gaitonde in a book that he is reading while he is in coma. जब वो कोमा में है तो एक किताब पढ़ने की पढ़ती हुई दुनिया में है और उस किताब पढ़ती हुई दुनिया में वे सब पढ़ रहे हैं और इसमें सोच रहे हैं कि अब 19वीं शताब्दी आई और भारत में अंग्रेज़ों ने साइंस और टेक्नोलॉजी के लिए मदद की और हमारे राजाओं ने उस मदद को स्वीकार किया। उसके बाद 20वीं शताब्दी में भारत में पश्चिम की हवा का असर भी हुआ और भारत में अब लोकतंत्र आया। India moved to a democracy by then. By then मतलब तब तक। By then the Peshwa had lost their enterprise and they were gradually replaced by democratically elected bodies. Gradually मतलब क्रमशः। Soldiers never die, they gradually fade away. किसी का बहुत प्रसिद्ध वाक्य है। अमेरिका के एक प्रसिद्ध जनरल थे जनरल मैकार्थर। विश्व युद्ध के दौरान अमेरिकी फौज का नेतृत्व किया था और विश्व युद्ध में उनको विजयी दिलाई थी। मैकार्थर ने कहा था कि सैनिक कभी मरते नहीं, वे क्रमशः फेड हो जाते हैं, क्रमशः वे दृश्य से पीछे पीछे हट जाते हैं, गायब हो जाते हैं, क्रमशः, ग्रेजुअली, स्लोली, क्रमशः। So gradually what happened? Replaced by democratic, democratically elected bodies. धीरे धीरे इस बदलाव के कारण, पश्चिम की हवा के कारण पेशवा जो थे उनका प्रभाव कम होने लगा। एंटरप्राइज मतलब उनका जो दबदबा था कम होने लगा, उनका प्रभाव कम कम होने लगा और उनके कम प्रभाव का परिणाम ये था कि धीरे धीरे अब भारत के विभिन्न क्षेत्रों में लोकतंत्र की बयार बहने लगी थी और लोकतंत्रात्मक तरीके से चुनी गई संस्थाएँ अब शासन करने लगी थीं। ये सब गायतोंडे जी कल्पना में सोच रहे हैं। The Sultanate of Delhi survived even this transition. लेकिन एक और जहाँ ये सब बदलाव हो रहा था, दिल्ली का जो सुल्तान था, सल्तनत, बादशाहत थी, दिल्ली के जो राजा थे, वो ये बदलाव में भी बच गए। सरवाइव करना मतलब बच जाना।
My car met with a severe accident but I survived. मेरी कार बहुत खतरनाक एक्सीडेंट में टकराई लेकिन मैं बच निकला। सर्वाइव करना मतलब बच निकलना, बच जाना। I cannot survive in this condition. यहाँ की स्थिति बहुत बुरी है, मैं इस स्थिति में से बच के नहीं निकल सकता। To survive, it is very difficult to survive in Himalayas. Himalaya में बहुत मुश्किल होता है बच के निकलना, जिंदा रहना बहुत कठिन है। क्यों? ऑक्सीजन कम है, अत्याधिक ठंड होती है, बर्फानी हवाएं चलती हैं आदि। It is difficult to survive. बच निकलना, जिंदा निकल, बच निकलना मुश्किल है। तो टू सर्वाइव मतलब जिंदा बच निकलना, और यहाँ पर इसका मीनिंग होगा बच निकलना। किससे बच निकलना? ये जो बदलाव सब हो रहे थे उस बदलाव से भी दिल्ली के राजा बच निकले, अर्थात दिल्ली में राजशाही बनी रहती है। ट्रांजिशन मतलब बदलाव। दिल्ली में राजशाही बनी रहती है largely because it wielded no real influence. Largely मतलब मुख्य रूप से, लार्ज मतलब बड़ा, पर लार्जली मतलब और बड़ा नहीं, लार्जली मतलब मुख्य रूप से। I failed in examination largely because I did not study. I failed in examination largely because I did not study. मेरे परीक्षा में असफल होने के कई कारण हैं, पर मुख्य रूप से सबसे बड़ा कारण है मैं पढ़ा नहीं, बाकी सब कारण छोटे हैं। I prepared for UPSC examination and succeeded in it largely because of my support, support from my teachers. Largely because of support from my teachers. मुख्य रूप से मेरे शिक्षकों के द्वारा मदद मिलने के कारण मैं यूपीएससी की परीक्षा में सफल हुआ। लार्जली because of, largely मतलब मुख्य रूप से। तो दिल्ली में ये सब बदलाव के बावजूद भी राजा की सत्ता बनी रहती है। मुख्य रूप से उसका कारण क्या है? It wielded no influence. To wield मतलब W I E L D, hold करना। I wield no influence on you, मेरा तुम पर कोई प्रभाव नहीं है। Gandhi wields great influence in the world.
गांधी का पूरी दुनिया में प्रभाव है। वील्ड इन्फ्लुएंस, नॉर्मली वील्ड के साथ इन्फ्लुएंस शब्द आता है सामान्यतः। तो यहाँ पर क्या कह रहा है? नो इन्फ्लुएंस। राजा इन सब बदलाव में भी राजा बना रहा, वो इसलिए क्योंकि राजा का कोई प्रभाव नहीं था, वो प्रभावहीन था, उसके अस्तित्व के कोई मायने नहीं थे, इसलिए गद्दी में वो बना रहा। The Shahenshah of Delhi was no more than a figurehead. Delhi का शहंशाह, पहले उसे शहंशाह कहते थे ना, दुनिया का बादशाह, दिल्ली का, लेकिन टाइटल तो थी शहंशाह। भले ही उसका क्षेत्र अब बहुत छोटा सा हो गया था, भले ही उसका क्षेत्र एक गांव ही हो गया था, लेकिन शी अपनी टाइटल थी वही शहंशाह। तो व्यंग है यहाँ पर। राइटर सेज कि Shahenshah of Delhi was no more than a figurehead. Figurehead मतलब केवल दिखावे के लिए, पपेट जैसा, केवल दिखावे के लिए वो शहंशाह थे बस। कहने को वो शहंशाह थे, पर वास्तविक सत्ता उनके हाथ में नहीं थी, वो केवल रबर स्टैंप थे। Rubber stamp the recommendations made by central parliament. अब देखिए कहानी कितनी तेजी से बढ़ रही है। बीसवीं शताब्दी के बारे में ख्याली जो सोच है गायतोंडे जी की, किताब पढ़ते पढ़ते वो किस दुनिया में पहुंच गए हैं। और एकदम वो देखते हैं पेशवा जीते, फिर पेशवा ने हराया, फिर पेशवा का प्रभाव बढ़ा, अंग्रेज डर के थोड़ा अपने को सीमित कर गए, फिर अंग्रेजों ने विज्ञान की मदद के नाम से एक और प्रयास किया अपना प्रभाव बढ़ाने का, तो पेशवा ने कहा ठीक है केवल इन केंद्रों में बस अपना थोड़ी मदद दे दो और कुछ नहीं। और फिर पश्चिम की हवा का असर अचानक शुरू होता है और भारत में भी धीरे-धीरे लोकतंत्रात्मक संस्थाएं आने लगती हैं और इन सब बदलाव के बावजूद दिल्ली का राजा बना रहता है। क्यों? क्योंकि वो कहने को राजा था, कहने को राजा था। Shahenshah of Delhi was only the figurehead. वो कहने को एक राजा था केवल, फिगर हेड मतलब दिखावे के लिए। Figurehead to the rubber stamp. Rubber stamp मतलब सील लगाना का जो स्टैम्प आता है उसे रबर स्टैम्प कहते हैं। तो वो केवल सील उसके नाम की लगती थी, बाकी कुछ नहीं था। काम उसके नाम से होता था। भारत में सारे काम देश के राष्ट्रपति के नाम से होते हैं, लेकिन असली ताकत किसके हाथ में रहती है? प्रधानमंत्री के। इसीलिए कई बार कहते हैं the president of India is rubber stamp of the majority party, rubber stamp of the majority party. वो केवल सील लगाते हैं।
What? Seal on what? Recommendations made by central parliament. अब पार्लियामेंट की भी बात होने लगी। इतना देश आधुनिक हो गया, इतने आधुनिक देश की कल्पना की उड़ान अब गायतोंडे जी के दिमाग में आने लगी कि अब वो पार्लियामेंट की बात करते हैं, संसद की बात करते हैं, संसद के बारे में सोचने लगते हैं और कहते हैं कि जो दिल्ली का जो शहंशाह है वो पार्लियामेंट का केवल एक पार्लियामेंट के रिकमेंडेशन, प्रस्ताव, रिकमेंडेशंस मतलब प्रस्ताव, टू रिकमेंड मतलब प्रस्तावित करना, रिकमेंडेशंस मतलब प्रस्ताव। तो पार्लियामेंट के प्रस्तावों का वो बस रबर स्टैंप है। कौन? शहंशाह। आज के परिप्रेक्ष्य में सोचा जाए तो भारत के राष्ट्रपति उस शहंशाह की तरह हैं जो मात्र रबर स्टैंप हैं पार्लियामेंट के, क्योंकि असली ताकत तो पार्लियामेंट के हाथ में है और पार्लियामेंट में ही तो प्रधानमंत्री और उनके मंत्रिमंडल रहते हैं, पार्लियामेंट का हिस्सा है, तो असली ताकत तो उनके हाथ में है और जो शहंशाह हैं वो केवल रबर स्टैंप हैं। किस चीज़ के? जो भी प्रस्ताव आते हैं उसमें सील लगा देते हैं। It's a beautiful, कहना चाहिए एक तरह का व्यंग है, कटाक्ष।